मणिपुर के सांसद डॉक्टर आर के रंजन सिंह इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए और BJP से सांसद हैं आप, और कैसे हैं आप, सबसे पहले तो ये पूछूँ।
हाँ, हम तो ठीक है, ठीक है। आ,
मुझे ये बताएं सर कि संसद सत्र ख़त्म है, अविश्वास प्रस्ताव लेकर आया ऑपोजिशन, ठीक है, मणिपुर हिंसा को लेकर, मणिपुर के मुद्दे को लेकर आया, आपने क्या पार्लियामेंट में कुछ बोला?
मैं पार्लियामेंट को बोलने के लिए कोशिश किया और फिर आ, हमारा leaders they are also preparing and after seeing the no confidence the motion के विषय, तो नाम सिर्फ नाम तो मणिपुर लिया है। और फिर डिस्कशन के चर्चा के समय में तो मणिपुर की इशू को छोड़ दिया और दूसरा प्राइम मिनिस्टर को क्रिटिसाइज करने का ऐसा मामला में आया था। इसलिए इसी मुद्दा से आ, मेरे बोलने का समस्या तो आ, समय तो नहीं मिला है, क्योंकि मणिपुर का इशू में चर्चा करने का हो तो ज़रूर हमारा लीडर ने मेरे को बोलने का मौका देगा। वो तो प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट के नो कॉन्फिडेंस मोशन है और फिर नाम तो मणिपुर लिया है। तो उसके शुरू में गोगोई जी ने क्या बताया, तो उसका नो कॉन्फिडेंस मोशन का पहला उद्या, पहला the thing is that why Prime Minister Modi was in Maun Vrata, why? It want to break it. And that means it shows that this is not the issue of the Manipur only to speak or only to appear or give the statements of the Prime Minister in the Parliament. That was their main objective.
Okay sir, मेरा सवाल है, मणिपुर आज नहीं जल रहा है, मणिपुर तीन मई से जल रहा है। Manipur is burning and it is known to all. लेकिन मणिपुर के दो प्रतिनिधि हैं, सांसद प्रतिनिधि, मतलब रिप्रेजेंटेटिव हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी से दो, दोनों आप दूसरे हैं, मैंने लोरो सर से भी बात की है, लेकिन सवाल ये है कि दोनों सांसद संसद में क्यों नहीं बोल पाते हैं अपने क्षेत्र के बारे में, अपने राज्य के बारे में?
तो बोलने का हम रिक्वेस्ट किया, हमारा टाइम अलॉटमेंट तो नहीं मिला, फिर भी
आपको टाइम अलॉटमेंट नहीं मिला, ये आ, मिलना चाहिए था।
मिलना चाहिए था। तो फिर मैंने बोलने का सबसे मटेरियल है ना, ये सबको हमारा लीडर को बता दिया मैं ऐसी ऐसी बात में बोलना चाहिए। तो तो उसके बाद whatever Suppose to speak by me about the issue that was already spoken by our home minister. So I rely on that.
Okay, तो आपको लगता है कि अगर आप बोलते तो अच्छा होता?
मालूम है, फिर भी यूनियन मिनिस्टर होने के नाते तो हमको आ, बोलने का मौका तो नहीं है, फिर भी मैं इंटरवेंशन कर सकता है। तो इंटरवेंशन के लिए मैंने रिक्वेस्ट किया, फिर इंटरवेंशन करने वाला हमारा सीनियर मिनिस्टर बहुत था, वो लोग को पहले चांस दिया है। That is the only things. नहीं तो आ, मंत्री होने के नाते आ, तो कुछ तो बोलने का तो, तो नियम तो नहीं है, फिर भी इंटरवेंशन, इंटरवेंशन प्राइम मिनिस्टर के ऊपर में अविश्वास के लिए आया ना, उसका इंटरवेंशन तो हमारा सीनियर मिनिस्टर ने दिया है।
हाँ, लेकिन विपक्ष की तरफ से ये सवाल उठाया गया कि दोनों सांसद को बोलने नहीं दिया गया है। अम, आप इससे नाराज़ हैं?
हम्म?
आप दुखी हैं?
नहीं, द, तो बोलने का मौका नहीं मिला तो, तो थोड़ा सा अच्छा नहीं है मेरे लिए। फिर भी मेरा मन में बोलने का ताकत तो बहुत है, but I, I, I have to remain silent on this
Why do you have to remain silent?
because our leaders has already spoken what the point I want to raise to the platform that was already discussed by Amit Shah ji.
Okay, तो क्या आपको, आपको भी ये इंस्ट्रक्शंस थे कि आपको नहीं बोलना है, गृह मंत्री ही कहेंगे मणिपुर के मुद्दे पर, जो कहेंगे वही कहेंगे?
नहीं, नहीं, वो ऐसा वाला, ऐसा वाला नहीं है, ऐसा वाला नहीं है। तो मैं पहले से होम मिनिस्टर को बार बार मिला है और आ, मैं बोलने का ये, ये फिगर तो बोलना चाहिए, तो सब इंफॉर्मेशन को वो लोग मालूम है, इसलिए वो लोग ने बोला है।
अच्छा।
फिर भी आप देखो, शुरू से ही मैंने प्राइम मिनिस्टर को रिक्वेस्ट लेटर भेज दिया और इसका कॉपी होम मिनिस्टर को दिया। वहाँ में मैंने थर्टीन फोर्टीन पॉइंट लिखा है, उसी में सबसे नंबर वन तो हमारा वायोलेंस तो हमारा स्टेट फोर्स ने कंट्रोल नहीं सकता, इसलिए सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स को मैंने मांगा, वो दिया था। और उसी समय में तो लाइफ लॉस वाला का एक्स ग्रेशिया पाँच लाख था। मैंने रिक्वेस्ट किया प्राइम मिनिस्टर को, होम मिनिस्टर को, इसको भर्ती करना, इंक्रीज करना चाहिए। वो लोग इंक्रीज किया, दस लाख दिया। और उसके ऊपर मैंने रिक्वेस्ट किया वो प्रॉपर्टी डैमेज लॉस का कंपेंसेट करने के लिए पैकेज देने के बोला, वो भी दिया है। सब आर्मी दिया और एक्स ग्रेशिया इंक्रीज हुआ और पीस कमेटी बनाने के लिए मैंने सजेशन किया, वो भी बनाया है।
हाँ, पर ये सारी चीज़ें आप संसद में खुद बोल सकते थे,
वो तो मैंने पहले भी मीडिया भी चला गया था, तो बार-बार संसद में उसी को रिपीट करने का क्या ज़रूरत है?
पर आप बोलना तो चाहते थे ना।
हाँ, बोलना तो चाहते थे, बट वो ऑलरेडी पब्लिश हुआ ना।
ओके, ओके।
हम्म, हम्म।
अब मणिपुर का जो मुद्दा है वो अभी ख़त्म होने वाला नहीं है ऐसा लगता है। हालाँकि सरकार की तरफ से ये कहा गया कि डेमोग्राफी में कोई बदलाव नहीं चाहती है सरकार और होना भी नहीं चाहिए। जब आप ज़मीन पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि हिल्स और वैली, प्लेन्स अलग-अलग हो चुके हैं।
ये, आ, ब्रिटिश के समय से शुरू किया है। एडमिनिस्ट्रेशन तो, हिल एडमिनिस्ट्रेशन तो मणिपुर के दरबार के, एडमिनिस्ट्रेशन है, दरबार का है तो ब्रिटिश है। तो माने हिल्स एंड वैली तो topographically, technically there there should not be no divide, no divide. It's a hill state. Ninety, more than 90% is a hilly terrain. Only in between the hills there is a small space that we call it plain.
ठीक है, इसी में छोटा सवाल जोड़ती हूँ। आप जब दिल्ली में यहाँ बैठे हैं, दिल्ली से मणिपुर को देखते हैं तो कैसा दिखता है मणिपुर आज की तारीख में?
माने?
यहाँ से आप वॉच कर रहे हैं, कंट्रोल, अ, सिचुएशन हुआ या नहीं, स्थिति का जायज़ा ले रहे हैं, ठीक है, या लुकिंग आफ्टर दैट, यहाँ से कैसा दिख रहा है आपको मणिपुर? क्या आपके पास, अ, जानकारी वहाँ से छन कर आती है?
है, है। तो कम से कम वायोलेंस तो कंट्रोल हुआ है। और फिर फ्रिंज एरिया में, फ्रिंज एरिया में, फार फ्लंग एरिया में, थोड़ा थोड़ा घटना तो है, वो तो तुरंत उसको भी कंट्रोल करने के लिए आर्मी का बहुत प्रिपरेशन है। और रिलीफ ऑलरेडी खोला है, फिर भी रिलीफ के जगह में कितना समय रहेगा उसका समय तो हम बहुत आभारी है। इसके लिए तुरंत क्या करना है तो मैं उसका इंतज़ार कर रहा है। और फिर हमारा जगह में अभी तक the women folks are always the apprehension about the hills and valley का, ये तो कभी नहीं होगा। तो फिर मैं ऐसा भी अपील करना चाहिए, मणिपुर से 2000 इयर्स का सिविलाइजेशन है हमारा। ये सिविलाइजेशन अकेला हम मैतेई ने नहीं बनाया। पहाड़ों का हमारा इथनिक कम्युनिटी 34 है, उसके साथ मिलजुल कर हमारा मणिपुर को बनाया है। इसलिए मणिपुर का स्पिरिट तो है, स्पिरिट ऑफ मणिपुर और द आइडिया ऑफ India, इसको हम जो, जोड़ कर, जोड़ कर मणिपुर को आगे बढ़ना चाहिए। उसके विरुद्ध में आने वाला तो हमारा डेमोक्रेसी में हमारा आइन के माफिक उसको चर्चा करना चाहिए।
नहीं, ठीक है सर। मणिपुर एक ऐसा राज्य है जिसमें पिछले कुछ महीनों से बफर जोन बना हुआ है। दो अलग-अलग कम्युनिटी के लोग एक दूसरे के जान के दुश्मन बने हुए हैं। असम राइफल्स है वहाँ पर, आ, आ, बाकी पैरामिलिट्री फोर्सेस वहाँ पर तैनात है और तीन महीने का वक्त हो चुका है। ये आने वाले दिनों में सुलझता हुआ नहीं लग रहा है। आपके सहयोगी पार्टी के सांसद हैं लोरहे फोजे, जिन, जिन्होंने कल ABP news से बातचीत में कहा कि अगले चार साल तक मणिपुर का कोई समाधान, कोई सॉल्यूशन नहीं दिख रहा है। ज़मीन पर लोग खुद अलग-अलग हो चुके हैं, किनारे हो चुके हैं। कैसे आप इसकी प्रतिक्रिया देंगे?
Uh, buffer zone classification is for only for to control the occurrence of violence.
ये दुखद है, बुरा है,
Uh, ये, ये, ये इसी पर्पस को मिस इंटरप्रिटेशन मत करना चाहिए। इसने अलग-अलग जगह को अलग करने का पर्पस नहीं है, सिर्फ वायोलेंस को फ्रिंज एरिया में कुकी का विलेज है, यहाँ में मैतेई का विलेज है, इसी के आसपास में लड़ाई तो चलने वाला था और कर रहा है। इसको कंट्रोल करने के लिए डिफेंस के बफर जोन है, not for administrative classification buffer zone नहीं है।
पर ऐसा किसी ने सोचा नहीं था। आपने सोचा था क्या कि आपके राज्य में बफर जोन बन जाएगा?
नहीं, वो तो डिफेंस के लिए ओनली, तो सिर्फ it's very clear, not for administrative buffer zone.
हाँ, पर आपने ऐसा सोचा था कि दो कम्युनिटी के लोग एक दूसरे के?
वो भी समझाना चाहिए, समझाना चाहिए। ये तो मणिपुर गवर्नमेंट तो उसको समझाना चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको क्या पर्पस के लिए बफर जोन लगा दिया, बफर जोन लगा दिया only for control the violence, no further occurrence should be there, only for that.
ठीक है, अम, मणिपुर सरकार, राज्य सरकार जो काम कर रही है, आ, कैसे देखते हैं आप उसको?
राज्य सरकार थोड़ा सा आ, क्या है तो वायोलेंस को कैसा कंट्रोल करना उसका प्रिपरेशन भी नहीं था, माने ऐसा वाला घटना ओकरेंस करने के लिए उसके मन में नहीं था, हमारा सरकार का मन में नहीं था। तो इसलिए विदाउट बिना प्रिपरेशन ऐसा घटना आया है। उसको कंट्रोल करने के लिए पहला समय में माने फर्स्ट डे और समय ना तो लग जाता है, कहाँ कहाँ में the the what you call the sensitive zone कहाँ है वो तो डिफाइन करने के बहुत समय लगता है। इसलिए अभी तो समय तो सब मालूम हो गया इसी जगह में सेंसिटिव है, इसी जगह में वायोलेंस होना है तो मालूम है, इसलिए बफर जोन के माते आर्मी लोग इंतज़ार कर रहा है, कंट्रोल करने के लिए तैयार है।
ठीक है, आप आखिरी बार मणिपुर कब गए थे?
मैं घटना के अंदर में पाँच तारीख भी दिया और मैंने उसी समय में सब लोग को शांति लाने के लिए अपील बार बार किया और यहाँ में मैं कुकी का एकेडमी एकेडमिशियंस और मैतई का एकेडमिशियन दो बार यहाँ में बुलाकर मिला है और उस चर्चा भी किया है।
मिले।
वो लोग हँसी तो लफिंग इस अदर ऑल्सो और फिर not only the Naga Kuki, I call Naga students also, Naga brothers also.
Sir, आप पाँच मई को गए थे आखिरी?
पाँच मई को मैं गए थे।
मई, मई को गए थे, उसके बाद आप नहीं?
मैं उसी बात में आ, मैं वहाँ में इंटरनेशनल सेमिनार को इनोग्रेट करने के लिए गया था मणिपुर यूनिवर्सिटी में। उसी समय में हमारा ऑनरेबल गवर्नर जी ने बुलाया आपको थोड़ा सा डिस्कस करने के लिए। मैं एक घंटा उसके हमारा गवर्नर के पास में गया था। We discuss the issues and problems
And it was 5th of May. You, you are, you are, you are trying to tell about 5th of May.
fifth of May. So we discuss about this, and we also discuss about the formation of peace committee, and then uh, the uh, what you call different religious group and senior citizens को भी हमने रिक्वेस्ट किया। वो लोग अभी uh, all uh, the believers groups are moving around it with uh, goodwill missions. Mm.
Sir, Rahul Gandhi मणिपुर जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, वहाँ जो पीड़ित हैं, जो रिलीफ कैंप्स में हैं, वहाँ उन लोगों से मुलाकात करते हैं और संसद में आकर वो ये बात कहते भी हैं। आपने सुना होगा, कैसा लगा आपको भाषण?
उसका भाषण तो प्रिपेयर नहीं है, मेरा मन में वेरी कैजुअल के टाइप में बोला है, वो तो अच्छा नहीं है। फिर भी वो लोग गया था। हमारा गृह मंत्री तीन दिन उसी में रह गए, सबको मिला है, दूसरा साइड को भी, इस, इसी तरफ को भी सबको मिला है, रिलीफ कैंप भी गया था, वो सब स्टडी किया। उसके ऊपर मोर देन ट्वेंटी डेज हमारा state minister of home affairs Nityanand Rai ji was there and monitoring all those things. Accordingly, uh, the food supply and everything is prepared for that.
हाँ, लेकिन आप नहीं गए एक बार।
मैं उसके बाद क्या हुआ, मैं जाने के लिए तैयार था, मेरा घर जला दिया और
अच्छा, आपका घर भी जला दिया गया?
जला दिया। वो कितना तारीख में होगा तो पंद्रह तारीख और somewhere like that. At that time मैं कोची में था, सम प्रोग्राम के लिए, नेशनल प्रोग्राम के लिए मैं कोची में था। उसी रात में टेलीफोन आया। उसके बाद पहले पाँच तारीख को भी वो लोग ने अटेम्प्ट किया, अटेम्प्ट किया, बहुत क्राउड आया था। उसी समय मैं घर में था, मैंने बुलाया फास्ट बेस का मॉब को बुलाया, आप लोग आ, मेरे को बातचीत करना चाहिए तो आइए। पाँच आदमी आया था।
तो आप तो प्रभावित हैं फिर, आप तो खुद, आप मतलब आप हिंसा के शिकार हुए हैं, आप, आपको तो और ज़्यादा प्रमुखता से अपनी बात रखनी चाहिए थी पार्लियामेंट में।
उसके बाद मैंने सिक्योरिटी एडवाइज़र को बोला था मेरे को सेंट्रल फोर्स देने के लिए, तो वो लोग क्या दिया है, पाँच सीआरपीएफ भेज दिया। तो वो भी मैं मेरा एबसेंट में था, मैं घर में नहीं था उसी समय, मैं दिल्ली वापस आया काम के लिए। उसी समय में पाँच सीआरपीएफ भेज दिया। तो हमारा परिवार ने बोला था वो पाँच तो क्या करेगा, तो समय होगा तो हम बुलाएगा, ऐसा बोला था। उसी समय में वो दिन मेरा घर जलाने का दिन, उसी में हमारा सिक्योरिटी कहा गया, माने मेरा घर पहुंचने के पहले दो किलोमीटर आगे से रोड ब्लॉकेट हुआ था। तो क्यों मणिपुर का सिक्योरिटी फोर्स क्यों नहीं मालूम है? तो फिर मैं कोशी से फ़ोन किया सिक्योरिटी एडवाइज़र को, तुरंत एक्स्ट्रा फोर्सेस भेज देने के लिए। उसने जवाब दिया, भेज दिया, भेज दिया बोला था, तो पहुंचना ही नहीं।
ठीक है सर, अब ये सवाल आखिरी सवाल होगा शायद मेरा कि आपको क्या लगता है कि मणिपुर को की स्थिति संभालने में सरकार से देरी हो गई, पहले करती, थोड़ा अर्ली अगर काम होता तो बेहतर होता।
हाँ, वो तो शुरू में कंट्रोल करने तो बहुत अच्छा होगा, कर भी सकता है। उसी में मैंने बता दिया है ना, उसी के हमारा चीफ मिनिस्टर के समय में ऐसा वाला घटना तो कभी नहीं सोचा था।
कौन सी घटना?
ये ऐसा वाला वायोलेंस, इथनिक वायोलेंस तो सडनली हुआ, इसलिए वो, वो तो प्रिपरेशन तो नहीं था, इसलिए थोड़ा समय लिया है।
लापरवाही हुई है क्या?
हाँ, वो इसी से भी भर्ती हो जाए ना।
मतलब सरकार से लापरवाही हुई है,
वो तो खुद बोलता ना, मैंने नहीं बोलता, खुद बोल दिया है ना पहले।
आप बच रहे हैं तो मैं बोल देती हूँ लापरवाही हुई है।
वो लोग पहले बोला था, चीफ मिनिस्टर हिमसेल्फ बोल ऑलरेडी स्पोकन टू द प्रेस.
ठीक है, ठीक है, ठीक है। लेकिन आप, आपके सवाल का जवाब शायद मुझे नहीं मिला है कि आप संसद में बोलना चाहते थे, आपको नहीं बोलने दिया गया या आपसे कहा गया कि कोई और कहेगा?
नहीं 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 मेरा समय, मेरा बोलने का समय नहीं मिला, इसलिए इसलिए मैं बोलने का मौका तो नहीं मिला, नहीं तो मैं बोलने के लिए प्रिपेयर कर रखा है।
समय? अच्छा, अच्छा, तो मौका आपको समय नहीं मिला
हाँ, यस,
इससे आपको आपत्ति है, दिक्कत है?
मैं तो, तो बोलने तो अच्छा होगा, मैं भी सोचा था, तो बोलने का समय तो नहीं दिया। मैं फिर ने सोचा था वो मैं मेरा बोलने का सब मटेरियल तो होम मिनिस्टर ने बोल दिया, ठीक है, ऐसा सोच कर रहा था।
ठीक है, बहुत शुक्रिया मुझसे बातचीत करने के लिए आर के रंजन जी। और ये, अ, केंद्रीय मंत्री भी हैं, केंद्रीय राज्य मंत्री हैं और इसके अलावा मणिपुर भीतरी से सांसद हैं और BJP से सांसद हैं। मणिपुर के मुद्दे को लेकर संसद में बोलना चाहते थे, लेकिन समय इनको नहीं मिला, नहीं दिया गया, इस वजह से ये संसद में बोल नहीं पाए। इसके अलावा मणिपुर में जो हिंसा हो रही है उसको लेकर इन्होंने कहा कि राज्य सरकार अगर समय रहते इस पर काम करती तो इतनी बड़ी हिंसक तस्वीर सामने आज नहीं खड़ी होती। अपने सहयोगी मनोज त्रिपाठी के साथ निधिश्री, ABP news, दिल्ली।